आज के वीडियो लेक्चर में हम लोग सीखेंगे विशेषण और उसके भेद। तो आप सभी का स्वागत है EX-DIH के यूट्यूब चैनल पे। EX-DIH तैयारी एग्ज़ाम की, एकदम ज़बरदस्त तरीके से तैयारी एग्ज़ाम की। बाकी बहुत सारे सब्जेक्ट जिसमें digital education, understanding India, environmental studies और यहाँ तक कि जो हिंदी पढ़ रहे हैं वो भी आपको EX-DIH channel के प्लेलिस्ट में अच्छी तरीके से सजाया गया है, आपको मिल जाएगा। ठीक है, तो आप प्लेलिस्ट पे जाकर उसे चेक कर लीजिएगा। ठीक है, अभी हम लोग पढ़ने जा रहे हैं विशेषण और उसके भेद। ठीक है, तो विशेषण क्या है? विशेषण वो शब्द है जो संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताता है। ठीक है, विशेषण क्या है? विशेषण एक शब्द है, वो शब्द क्या करता है? वो शब्द संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता बताता है। अब कैसे विशेषता बताता है? मान लीजिए आपको अपने फ्रेंड की तारीफ करनी है, ठीक है, तो आप क्या करेंगे? उसके कुछ अच्छे क्वालिटी की बात करेंगे, है ना। तो जैसे ही आप उससे उसके कुछ अच्छे क्वालिटी, उसके अच्छे गुण की बात करते हैं, ठीक है, या उसके रूप की बात करते हैं, उसके आकार का, उसके स्वभाव का, तो दरअसल यही विशेषण है। आप डेली कहीं ना कहीं विशेषण का यूज करते हैं, आपको पता ही नहीं चलता है। ठीक है, जैसे अरे दोस्त तुम तो बहुत अच्छे दिख रहे हो। अब जैसे अपने बोले अरे दोस्त तुम तो बहुत अच्छे दिख रहे हो, तो जो बहुत अच्छे दिख रहे हो ना, ये जो अच्छा वर्ड है दरअसल वही तो विशेषण है। और जैसे बोले कि तुम, तो तुम क्या है? वो तो सर्वनाम है। इसी प्रकार से राहुल एक अच्छा लड़का है, तो राहुल क्या है? राहुल एक संज्ञा है, क्योंकि राहुल नाम है। और इसी प्रकार से जो कहा गया अच्छा लड़का है वो क्या है? वो विशेषण है। तो दरअसल हम लोग अपने डेली के लाइफ में विशेषण का भरपूर उपयोग करते हैं, लेकिन हम लोग को पता ही नहीं होता है। जब हम लोग ग्रामर में आते हैं तो कुछ इस तरीके से किताबी ज्ञान डाल दिया जाता है कि हम लोग और नहीं समझ पाते हैं, और फिर उस किताब से ही नफरत होने लगता है। तो EX-DIH आपको किताबों से नफरत नहीं, किताबों से जो है लगाव लगाना सिखाएगा, किस प्रकार से आप उसे किताबों को अधिक से अधिक पढ़ें। ठीक है, किताब, किताबों के प्रति आपकी रुचि जगे, इंटरेस्ट जगे। ठीक है, तो अब हम लोग वही चीज़ करने जा रहे हैं, वो है विशेषण और उसके भेद को इंटरेस्टिंग तरीके से समझना, एकदम इंटरेस्टिंग तरीके से। ठीक है, तो डेली लाइफ में हम लोगों ने इसको उठा लिया कि डेली लाइफ में कौन-कौन संज्ञा है, कौन-कौन सर्वनाम है। ठीक है, तो ये जो संज्ञा है वो किसी का भी नाम हो सकता है, वस्तु, व्यक्ति, किसी का भी नाम। ठीक है, वो संज्ञा है, और उसी के जगह पर जब दूसरा चीज़ का इस्तेमाल करते हैं तो वो हो गया सर्वनाम। ठीक है, अब इनके गुण, रूप, आकार, स्वभाव आदि के बारे में जो बात करें वो हो गया विशेषण। विशेषण को और अच्छे से समझने के लिए यहाँ पर आपके लिए बनाया गया है, वो है एक अच्छा उदाहरण। अच्छा उदाहरण कैसे? देखिए, आप देखेंगे कि यहाँ पर जो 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 विशेषण है उसको रेड लाइन से जो है अंडरलाइन किया गया है, ताकि आपको एकदम वहीं पे फोकस रहे। मानवी अच्छा गाती है, कैसा गाती है? अच्छा गाती है। अच्छा क्या हुआ? अच्छा मानवी की विशेषता हुई। राम लंबा है, राम कैसा है? राम लंबा है, तो राम की विशेषता क्या हो गई? लंबा। दिल्ली महंगी है, एक महंगा शहर है ना, तो उसकी विशेषता क्या है? वो महंगा है।
वो चार गाड़ियों का मालिक है। कितनी गाड़ियों का? चार। तो गाड़ी की विशेषता कितनी? वो चार हैं, ठीक है। तो ये जो अच्छा, लंबा, महंगा, ये सारी सारी चीज़ें क्या है? ये सारी चीज़ें विशेषण के उदाहरण हैं, ठीक है। तो आपको हल्का फुल्का समझ में आ रहा होगा कि डेली लाइफ में तो भाई हम लोग तो भरपूर विशेषण का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। तो ये विशेषण जो है इसीलिए सिलेबस में है ताकि हम लोग को पता हो कि हम विशेषण का कितना अच्छा प्रयोग कर सकते हैं। किसी का तारीफ करने से उसे बहुत अच्छा लगता है, वहीं किसी का बुराई करने से उसे बुरा लगता है। तो विशेषण जो है इन्हीं चीज़ों के बारे में बताता है। अब हम लोग आगे बढ़ेंगे और विशेषण के भेद को जानेंगे। दरअसल विशेषण को चार भाग में बांटा गया है, उसके अलग अलग रूप और अलग अलग कार्य के अनुसार जो है सो चार भागों में बांटा गया है, ठीक है। देखिए यहाँ पे लिखा गया एकदम हिंदी व्याकरण में विशेषण को चार भागों में बांटा गया है। कितने भागों में? चार भागों में। अब वो चार भाग कौन कौन से हैं? ये रहे जी उसके चार भाग, ठीक है। एकदम आसान, आप समझ सकते हैं कितने अच्छे तरीके से सजा के लिखा गया है, ठीक है। अब देखिए पहला क्या है? गुणवाचक विशेषण। दूसरा क्या है? संख्यावाचक विशेषण। तीसरा क्या है? परिमाणवाचक विशेषण। और चौथा क्या है? सार्वनामिक विशेषण, ठीक है। तो गुणवाचक विशेषण, संख्यावाचक विशेषण, परिमाणवाचक विशेषण और सार्वनामिक विशेषण, यही सर्वनाम के चार भाग हैं। सर्वनाम को बांटकर इन्हें बनाया गया है, ठीक है। तो अब ये कैसे काम करते हैं इसी को हम लोग समझेंगे आगे, ठीक है। अच्छा एक चीज़ ध्यान दीजिए, जब भी आप ग्रामर पढ़िए ना तो एग्जाम्पल पे ज़्यादा फोकस कीजिए। क्यों? क्योंकि ग्रामर में ना एग्जाम्पल बहुत ज़्यादा एग्जाम्पल से ही क्वेश्चन आ जाते हैं। अगर एमसीक्यू टाइप का आ गया, मान लीजिए कि चार ऑप्शन रहेंगे तो ग्रामर से एग्जाम्पल ज़्यादा देगा वो, और लिखने दे दिया तो ये तो है ही आपका, ठीक है। तो मैंने क्या किया ना कि आपके लिए जो विशेषण का जो कॉन्सेप्ट है पूरा कॉन्सेप्ट ही एकदम तैयार कर लिया, ताकि आपको विशेषण किसे कहते हैं, उसके उदाहरण क्या है, उसके भेद क्या है, भेद के उदाहरण क्या है, ये पूरे चीज़ें अच्छी तरीके से एकदम क्लियर रहे, ताकि एग्जाम में ये डाउट ना हो कि गुणवाचक था कि गणनावाचक था, ठीक है, इस प्रकार से। तो ये ये रहा आपका गुणवाचक विशेषण, ठीक है। देखिए गुणवाचक में क्या बता रहा है कि वह विशेषण जो किसी संज्ञा या सर्वनाम के गुण, दोष, स्वभाव, क्षमता या अवस्था के बारे में बताता है तो उसे गुणवाचक विशेषण कहते हैं। यहाँ पर क्या बात हो रहा है? यहाँ पर गुण, दोष, स्वभाव, अवस्था, क्षमता, ये सब के बारे में बात हो रहा है। तो जैसे आप देख सकते हैं गोरा, नया, सीधा, क्रोधित, नीला, ये सारी चीज़ें गुणवाचक हैं, है ना। तो इसी को कहते हैं गुणवाचक, जहाँ पर गुण दोष की बात हो, स्वभाव की बात हो, क्षमता की बात हो, अवस्था की बात हो। हम लोग नॉर्मली बात करते हैं, देखिए हम लोग कहते हैं कि अरे उसका स्वभाव बहुत अच्छा है, ठीक है। तो जैसे हम लोग ने बोला उसका स्वभाव बहुत अच्छा है, तो उसका जो वर्ड है वो सर्वनाम में चला जाएगा, और बहुत अच्छा है तो वो चला जाएगा आपका विशेषण में, यानी कि उसका जो अच्छा है, अच्छा, वो अच्छा क्या हो गया, वो विशेषण में चला गया। तो एग्जाम्पल समझते हैं यहाँ पे।
एग्जाम्पल में आप देख सकते हैं रेड कलर में लिखा गया है गुणवाचक उदाहरण। राम लंबा है, कैसा है? लंबा है। जयपुर गुलाबी शहर है, कैसा शहर है? गुलाबी। वो क्रोधित है, वो क्या है? क्रोधित है। वो बैग, यह बैग नया है, यह बैग कैसा है? यह बैग नया है। तो लंबा, गुलाबी, क्रोधित, नया, ये गुण है, इसीलिए इसे गुणवाचक विशेषण कहते हैं। ये चीज समझ गया, क्लियर हो गया। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। आगे में हम लोग का आता है संख्यावाचक विशेषण। जैसे कि आपको नाम से ही पता होगा कि यहाँ पर कहीं ना कहीं संख्या का बात हो रहा है, तो संख्या का बात हो रहा है तो जरूर संख्या आना चाहिए। क्या बोला? वो विशेषण शब्द जो किसी संज्ञा या सर्वनाम की संख्या का बोध कराता है उसे संख्यावाचक विशेषण कहते हैं। यानी जिस शब्द से संख्या का बोध हो और उसका संबंध संज्ञा और सर्वनाम से हो, ठीक है, तो वो होगा संख्यावाचक विशेषण, ठीक है। तो ये हो चार, दो, कुछ, बहुत, लाखों, ये सारी की सारी चीजें संख्यावाचक विशेषण में आती है। उदाहरण को देखिए और ज्यादा आपको पता चलेगा। राम चार सेब खा गया। राम कितना सेब खा गया? चार सेब खा गया। मेला में बहुत भीड़ था। कितना भीड़ था? बहुत भीड़ था। उसको कुछ फल चाहिए। उसको कितना फल चाहिए? उसको कुछ फल चाहिए। तुम्हारे घर दो मेहमान आए हैं। कितने मेहमान आए हैं? दो मेहमान आए हैं। तो यहाँ पर चार, बहुत, कुछ, दो, ये संख्या है। संख्या निश्चित भी है, अनिश्चित भी है, है ना। निश्चित जैसे चार सेब निश्चित है, अनिश्चित मतलब कुछ फल, कितना फल पता नहीं, बहुत भीड़, कितना भीड़ पता नहीं। तो यहाँ पर मैंने दो एग्जाम्पल निश्चित से लिए हैं, जैसे चार सेब खा गया, दो मेहमान आए हैं, और दो अनिश्चित से लिए हैं, जैसे बहुत भीड़ था और कुछ फल चाहिए। तो आपको समझ में आ गया संख्यावाचक, ठीक है। अब आगे आपका जो थर्ड नंबर है, ठीक है, बहुत जल्द हम लोग, बहुत जल्द चौथा नंबर की तरफ हम लोग पहुंच रहे हैं, ठीक है। बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा सीख रहे हैं, ऐसे ही पढ़ते रहिए। परिमाणवाचक विशेषण, ठीक है। अब परिमाण क्या है, परिमाण को समझना है ना, तो आप थोड़ा इस बात पर और दिमाग लगाइए, ठीक है, कि जो माप तोल का जो भाव आता है ना, ठीक है, वो परिमाण के तहत आता है। यानी परिमाण का मतलब ही होता है माप तोल करना, ठीक है। तो यहाँ पर आपको लिखा रहेगा, यहाँ देखिए, नाप तोल और मात्रा। नाप तोल और मात्रा का संबंध क्या होता है? किसी भी चीज़ को नापना तोलना, ठीक है। जैसे चार किलो आटा, एक लीटर पानी, थोड़ा चीनी। पर होगी माप तोल की बात, जैसे कि वो चार किलो आटा खरीदा, कितना किलो आटा खरीदा? चार किलो। मुझे थोड़ा चीनी चाहिए, कितना चाहिए? थोड़ा चीनी। श्याम को एक गिलास पानी दो, हम लोग को पाँच छाता चाहिए, तो जो पाँच छाता, एक गिलास पानी, थोड़ा चीनी, चार किलो आटा, ये सारे के सारे परिमाण हैं, क्योंकि इनका जो है मात्रा और माप तोल या नाप तोल दो चीज़ें हैं, ठीक है। पाँच छाता में क्या पता चल रहा है, कितना छाता है? पाँच छाता है, तो छाता की मात्रा बता रहा है। और एक गिलास पानी, चार किलो आटा, ये सब वजन के बारे में, यानी कि माप तोल के बारे में बता रहा है, ठीक है। तो ये चीज़ क्लियर हो गया।
और हम लोग पहुंचते हैं हम लोग का अंतिम पार्ट सार्वनामिक विशेषण, जिसे संकेतवाचक विशेषण भी कहते हैं। देखिए इसका संबंध क्या है और किससे है। तो ये जो है वो बताता है कि वो सर्वनाम शब्द जो किसी संख्या के पहले लगकर उसका विशेषण की तरह विशेषता बताता है, उसे सार्वनामिक विशेषण या संकेतवाचक विशेषण कहते हैं। जैसे तुम्हारी पुस्तक, मेरी कलम, वह लड़की, यह लड़का आदि। तो यहाँ पर आपको क्या समझ में आ रहा कि कोई भी ऐसा शब्द जो सर्वनाम है, ठीक है, और किसी भी संख्या, दरअसल यहाँ पे संख्या नहीं, यहाँ पर होगा संज्ञा, ठीक है, यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर होगा संज्ञा, ठीक है। तो आपको जो है यहाँ पर जो है संज्ञा को लिखना है, यहाँ पर संख्या मत लिखिएगा, ठीक है, संज्ञा। तो वह सर्वनाम शब्द जो किसी संज्ञा के पहले लगकर उसका विशेषण की तरह विशेषता बताता है, उसे सार्वनामिक विशेषण या संकेतवाचक कहते हैं। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पर है तुम्हारी और यहाँ पर है पुस्तक। तो तुम्हारी जो वर्ड है ना वो है सर्वनाम और पुस्तक जो है वो क्या है, संज्ञा। तो वो हो गया सर्वनाम संज्ञा के पहले लग गया और उसकी विशेषता बता रहा है। किसकी पुस्तक, तुम्हारी पुस्तक। तो पुस्तक भी, पुस्तक की जो विशेषता है, उसकी जो क्वालिटी है वो क्या, वो तुम्हारी है। मेरी कलम, कलम की विशेषता वो मेरी है। वह लड़की, ठीक है, लड़की की विशेषता वो, यह लड़का, उसका विशेषता यह। तो दरअसल यहाँ पर तुम्हारी पुस्तक, मेरी कलम, वह लड़की, यह लड़का, इस प्रकार के जो एग्जाम्पल्स होते हैं वो जो है सार्वनामिक विशेषण होते हैं, ठीक है। तो ये रहे आपके विशेषण और उसके भेद। इसके उदाहरण भी आप देख सकते हैं, यहाँ पर दिया गया है कि वह लड़की स्कूल गई, मेरी कलम टूट गई, तुम्हारी पुस्तक बेंच पर रखी है, ये लड़का रोड नंबर सात का है आदि। तो यहाँ पर वह लड़की जो है सार्वनामिक का उदाहरण है, मेरी कलम सार्वनामिक और तुम्हारी पुस्तक यह लड़का, ये सार्वनामिक विशेषण के यानी संकेतवाचक विशेषण के उदाहरण है, ठीक है। यहाँ पर संकेत की बात हो रही है, ठीक है। तो ये हम लोगों ने पूरे विशेषण को समझ लिया अच्छे तरीके से। उम्मीद करता हूँ कि आपको भी अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अगर आप एक बार देख लिए हल्का समझ में आया तो आप इस वीडियो को दोबारा देखिए, आपको और अच्छे तरीके से समझ में आएगा। मैंने भरकस कोशिश किया कि डेली लाइफ के एग्जाम्पल से मैं आपको विशेषण के बारे में समझा सकूँ, ठीक है। तो ये चीज़ आपको समझा दिया गया है। अब आपको क्या करना है, इसको कॉपी में लिख लेना है, ठीक है। और आप ही के क्लास के जो स्टूडेंट्स हैं, आपके जो फ्रेंड्स हैं, ठीक है, वो अगर UG सेमेस्टर वन में हैं और वो जो है न्यू सेशन वाला पढ़ रहे हैं, यानी कि नया एजुकेशन पॉलिसी के तहत एडमिशन लिए हैं, तो प्लीज़ उनको भी हेल्प कीजिए, ठीक है। उनको भी जो है इसके बारे में बताइए कि इस प्रकार से जो है स्टडी करनी चाहिए और ये सारे जो है जो EX-DIH के में जो जो चीज़ें उपलब्ध है वो उसके बारे उसके बारे में उसको बताइए ताकि उसको भी हेल्प हो सके, ठीक है, वो भी अच्छा नंबर ला सके, ठीक है। तो हम लोग सब कोई अच्छे तरीके से पढ़ेंगे और अच्छा नंबर लाएंगे, बस मन में ये भाव होना चाहिए। फिर देखिए kolhan University कहाँ से कहाँ आगे बढ़ जाता है, ठीक है। ये यूनिवर्सिटी झारखंड का नंबर वन यूनिवर्सिटी बनेगा अगर हम सब एक टीम की तरह काम करेंगे, अच्छा पढ़ाई करेंगे और अच्छे स्टूडेंट बनकर जो है यहाँ से बाहर अच्छे अच्छे गवर्नमेंट जॉब लेंगे, ठीक है, प्राइवेट जॉब लेंगे, जैसे भी जॉब होंगे हमारे देश की सेवा में आगे बढ़ेंगे, ठीक है। तो पढ़ाई बहुत बढ़िया हुई, ठीक है, और आप लोगों ने बहुत अच्छे से ध्यान देकर पढ़ा, बहुत अच्छा लगा। बहुत बहुत धन्यवाद आपका अपना कीमती समय निकाल कर, ठीक है, पढ़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। EX-DiH तैयारी एग्जाम की।